अच्छे और मजेदार news Hindi में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में रहे बेल आइकॉन को दबा दीजिए। इस्लामाबाद, भारत के खिलाफ pakistan की साजिशों से दुनिया वाकिफ है। पाक किसी न किसी तरह भारत को निशाना बनाने के लिए नित नए हथकंडे अपनाता रहता है। यहाँ तक कि अपने फायदे के लिए वो बच्चों का भी इस्तेमाल कर रहा है। भारत और pakistan में शत्रुता बढ़ाने में वहां के स्कूलों में पढ़ाई जाने वाली पाठ्य पुस्तकों का सौ फीसदी योगदान है। pakistan में दसवीं क्लास में स्कूलों में पढ़ाई जाने वाली किताब में भारत के प्रति जहर भरा पड़ा रहा है। pakistan के बलूचिस्तान प्रांत में सरकार से मान्यता प्राप्त दसवीं क्लास की इतिहास की पाठ्य पुस्तकों में प्रकाशित फर्जी तथ्यों से बच्चों को यह शिक्षा दी जा रही है कि हिंदू ही उन्नीस सौ सैंतालीस के बंटवारे के लिए जिम्मेदार थे। हिंदुओं ने मुसलमानों को मौत के घाट उतारा, उनकी प्रॉपर्टी लूटी और उन्हें भारत से बाहर जाने के लिए मजबूर किया। यही नहीं, वहां के छात्र भी यही कहते हैं, उन्होंने हम पर नजर डाली इसलिए हमें pakistan बनाना पड़ा। दूसरी ओर भारत के स्कूलों में इतिहास की किताब में पढ़ाया जाता है कि हिंदुस्तान को महात्मा गांधी के प्रयासों से ही आज़ादी मिली। वह भारत के एकीकरण के पक्ष में थे, लेकिन मुस्लिम लीग की अलग देश बनाने की जिद से pakistan का जन्म हुआ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में अपने सुझाव दीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।